Good morning dear students, welcome to Professor SP Goyal's IAS Classroom. प्रिय विद्यार्थियों, आपके रोजाना कमेंट आ रहे हैं, आप पीडीएफ मांग रहे हैं। पीडीएफ मैंने क्यों नहीं दी अब तक? क्योंकि मैं आपको स्पून फीडिंग नहीं करना चाहता। आप लिखो, जब तक नहीं लिखोगे आपके प्रिलिमिनरी में तो जो है उतना कॉन्सुलेट याद नहीं होगा बिना लिखे, मेन में भी नहीं होगा। ये दोनों जगह काम आएंगे क्वेश्चंस, इसलिए मैं पीडीएफ नहीं दे रहा, क्योंकि मैं स्टीरियोटाइप नहीं बनाना चाहता अपने इस प्रोग्राम को। मैं 100% सक्सेस चाहता हूँ, और 100% सक्सेस जब आएगी जब आप क्वेश्चंस को अपनी कॉपी में लिखोगे, क्योंकि मुझे पता है 95%, 99% बच्चे जो है मंथली मैगजीन्स करके और वो current affairs को कर लेते हैं, इसीलिए मेरिट कम जा रही है। तो प्लीज़ बियर विद मी, मैं आपके हित के लिए आपके 100% सक्सेस चाहता हूँ। मेरा अपना अलग जो है, क्योंकि मेरा बहुत लंबा एक्सपीरियंस है, उस एक्सपीरियंस के बेस पे, क्लासेस के बेस पे मैं चाहता हूँ कि आप लिखें, अपने नोट्स बनाएं छोटे-छोटे ब्रीफ, क्योंकि इसका एक और भी मैं बताता हूँ। मान लिया आप ips में आ गए, आईआरएस में आ गए, वो नोट्स फिर काम आएंगे आपको, क्योंकि न्यूज़पेपर में करंट का मतलब ये नहीं है करंट भी खत्म हो जाएगा, 60-70% उसमें स्टैटिक है, चाहे वो आर्टिकल हो, अमेंडमेंट हो, कॉन्स्टिट्यूशन का कोई भी हो। तो इसलिए मैं पीडीएफ आपको दे रहा, आप जो है प्लीज़ थोड़ा सा धैर्य रखें अपनी सक्सेस का, और फिर रिजल्ट देखना। तो मुझे पता है आपका रिजल्ट क्या आएगा। मेरे बच्चों को मैं चाहता हूँ किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट से ज़्यादा मेरे यहाँ से प्रिलिमिनरी के क्वालिफाई करें, और वो आप देखना 26 मई के बाद जब आप एग्जाम दोगे ना, तब याद करोगे कि मैंने लिख लिया तो अच्छा किया। दूसरा, मैं जो है कोशिश ये करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन निकालूँ, लेकिन फिर भी एक दो क्वेश्चन रह जाता है। मैंने आपको बताया हम पार्टनर हैं, मैं मान लिया 10 क्वेश्चन निकालता हूँ, 5 आप भी निकालो। इतने आप कितने स्टूडेंट्स हो, कम से कम 1000 स्टूडेंट्स तो रोजाना जो है इसको क्रिटिकली देख रहे हैं। इस तरह से हमारे हो सकता है 30-40 क्वेश्चन हो जाए। आप ऐसा ना सोचो कि मैंने छोड़ दिया तो मैंने को वो जो है बहुत बड़ी गलती हो गई। अब जैसे आज भी मैं देख रहा था, अटल सेतु है, ये समुद्र पर बनाया है, नवी मुंबई को जोड़ रहा है। इस तरह के क्वेश्चन जो है स्टीरियोटाइप क्वेश्चन आप उसमें नोट कर लो, कोई बात नहीं, आ सकता है कभी भी ssc वगैरह टाइप के हैं क्वेश्चन, कंसेप्ट बेस में क्वेश्चन कोई नहीं छोड़ता, कोई बाई चांस रह जाता तो आप जो है जैसे लिख के भेजते हैं उसको कोई ऐसी बात नहीं, हम पार्टनर हैं आपके। मैं जो है जब 110 प्लस कह रहा हूँ तो कोई सोच समझ के कह रहा हूँ, तो इस तरह से मेरी स्ट्रेटजी अलग है, एक प्रोफेसर की स्ट्रेटजी है, ये कोई मैं जो ना किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का फैकल्टी नहीं हूँ। तो अब हम शुरू करते हैं आज के हिंदू और Indian Express की न्यूज एनालिसिस और क्वेश्चंस पे। अब ये हिंदू में Indian Express रोजाना आर्टिकल आ रहे हैं सभी न्यूज़पेपर में इंडिया मालदीव रिलेशंस पे, और ये जो चाइना के साथ इन्हें बीस पैक्ट किए हैं प्रेसिडेंट मोइजू ने, उसके मद्देनजर जो भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो आपको पता है, उसके नोट्स बनाओ और आप कमेंट बॉक्स में बताना। पहले आप मेरे को मेल पे भेजो एक मॉडल आंसर बना के जो रोजाना क्वेश्चन दे रहा हूँ, फिर मैं जो है आपको यदि आप कहेंगे तो एक वीडियो इसकी मैं मॉडल आंसर के बना के आपके सामने लेके आऊँगा नेक्स्ट वीक, ठीक है। अब ये देखिए, इसमें से मैंने सीधा क्वेश्चन निकाला है, इंडिया आउट कैंपेन, ये सब जो ये कर है, एक इंपॉर्टेंट ये है, देखिए उथुरु थिल्ला फालू, ये एक आइलैंड है, इसकी डील हुई है 2021 में इंडिया और मालदीव के बीच में हुई थी। तो इंडिया ने यहाँ जो है प्रोजेक्ट डेवलप करनी थी। तो अब ये जो है, अब क्या होगा इन सारी प्रोजेक्ट का, इसलिए मैं लेके आया हूँ, सारी बार बार न्यूज़पेपर में आएंगे ये, तो ये आपको पता होना चाहिए आइलैंड ये कहाँ पे है। Then under UTF India and Maldives jointly develop national defence forces coast guard harbour बनाना था यहाँ पे इंडिया ने, लेकिन अब ये खटाई में पड़ गया। Then India led Colombo security conclave was held in Mauritius in last month where Maldives skipped. अब ये एक क्वेश्चन आपका बायोटेक्नोलॉजी पे जरूर आएगा प्रिलिमिनरी में। अब क्वेश्चन इसलिए मैं बार बार इस तरह के क्वेश्चन ले रहा हूँ जो कि आपको नहीं आते, और बहुत सारे ये तो चलो मुझे आता है, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट होते हुए बहुत सारे मुझे भी नहीं आते होते, और यही UPSC चाहती है जो क्वेश्चन ना आए वो पूछे। अब ये जीएम मस्टर्ड पे जो है पहले भी क्वेश्चन आया होगा, लेकिन जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी, एक तो ये किसका है, statutory body of ministry of environment forest and climate change, ये टेक्निकल कमेटी है, ये ट्रायल्स को और जो डाटा आता है ना उसको वो करती है इवेलुएट कि भाई ये जो है इसमें कोई ऐसा तो नहीं है बायोसेफ्टी का मुद्दा, यील्ड बढ़ती है कि नहीं। यदि मान लिया यील्ड ही नहीं बढ़ती तो फिर उसको क्यों करेंगे। जैसे मान लिया आपका बीटी कॉटन है, वो जीएम क्रॉप है, तो बीटी कॉटन में क्या है, यील्ड का जो है इंक्रीमेंटल बहुत ज़्यादा था एज कंपेयर टू कंट्रोल, इसलिए वो लेके आए। और जितने भी जी ए होती है ना, जी क्रॉप या जीएम क्रॉप्स, वो सब हाइब्रिड कहते हैं इनको, और हर साल उसका बीज लेना पड़ेगा। उसमें नुकसान क्या है कि फार्मर को हर साल बीज खरीदना पड़ेगा, यदि उसको लंबा चौड़ा फायदा नहीं है तो फिर क्या फायदा, फिर गवर्नमेंट क्यों ले आएगी। सबसे बड़ा मुद्दा क्या है supremecourt में डीएमएच इलेवन का कि बायोसेफ्टी का, कि भाई ऐसा नहीं हो कभी ये जो जीन डाला है ना इसमें मस्टर्ड में, ये ह्यूमन में लाइव स्टॉक में शिफ्ट कर जाए और बहुत बड़ा नुकसान हो जाए, इसलिए ये जो है फूक फूक के कदम रख रही है सरकार और एनवायरमेंटल जो एनजीओज हैं। अभी biosafety of transgenic mustard DMH eleven is a major concern for the supremecourt before approving it for environmental release. इसलिए हमारी अभी तक कोई भी बायो इंजीनियर या जेनेटिक इंजीनियर या जीएम कोई भी एडिबल क्रॉप अभी कॉमर्शियली रिकमेंड नहीं हुई है।
ये छोटी सी
एक न्यूज है वर्ल्ड पेज पे, इसमें से मैंने क्वेश्चन देखना है, इसमें क्वेश्चन ही निकाल दिया सीधे, इसमें news का कोई एनालिसिस की जरूरत नहीं है हमें। अब ये तीन इसमें नाटो मेंबर्स हैं जिन्होंने एक पैक्ट साइन किया है कि ये डीमाइनिंग करेंगे ब्लैक सी की, जिन्हें माइंस है ना उसमें बिछाई गई है वो सारी डीमाइनिंग करेंगे ताकि सेफ पैसेज जो है रशिया वार के बाद जो ना ये यूक्रेन रशिया वार खत्म हो जाए तो उसके बाद सेफ हो जाए वो ब्लैक सी। ये टर्की, बल्गेरिया और रोमानिया है, तीन है ये नाटो के मेंबर। नाटो के सारे मेंबर हैं, पर तीनों ने पैक्ट किया है, तीन ने। अब ये सूरत और इंदौर ज्वाइंटली जो है नंबर वन पे आए, क्लीनेस्ट सिटी है इंडिया के। और ये अर्बन अफेयर्स मिनिस्ट्री जो है इसकी रैंकिंग करती है, सिंपल है ये। अब ये बहुत बड़ा जो है डिसीजन हुआ है वर्ल्ड लेवल पे, bitcoin exchange traded funds first time हुए हैं वर्ल्ड की हिस्ट्री में, फर्स्ट टाइम ये हुआ है। इसका मतलब क्रिप्टो करेंसी जो है लीगली जो है यूएसए ने मान ली, लेकिन इंडिया इसको इलीगल मानता है। तो यूएसए में ये फंड जो है शुरू हुआ है बिटकॉइन का ईटीएफ। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, ये देखिए ऐसे आते हैं कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन कहते हैं ना, इनको कहते हैं कंसेप्ट बेस्ड निकालना न्यूज़पेपर से। अब ये supremecourt में केस है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का, तो सेंटर ने ये कहा है कि A M U can not be considered a minority institutions because it is a central university, national character है इसका। अब इसका मैंने क्वेश्चन निकाला, देखा एनालिसिस करके देखना आप। अब ये कोई केस पहले था Aziz Basha versus Union of India 1967 का, इसमें supremecourt ने कहा है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एएमयू जो है वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, can not be considered a minority university because AMU was neither established nor administered by Muslim minority. और ये आर्टिकल इसमें 30 भी आप पढ़ना, जिसमें इसमें आर्टिकल 30 जो है, जैसे जब जिक्र हो ना तो आपने कनेक्ट करना है, इमीडिएटली स्टैटिक पोर्शन से कनेक्ट कर लो आप, यही फायदा है मेरा बताने का। लिखा है article 30 does not mandate that administration of minority educational institution should be only by members of that community. ये कोई जरूरी नहीं है कि माइनॉरिटी education इंस्टीट्यूशन को माइनॉरिटी कम्युनिटी ही जो है मैनेज करेगी, एडमिनिस्टर करेगी, ये संविधान में नहीं लिखा। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये केस बड़ा इंपॉर्टेंट है, and article 30 is very important. अब ये सिंपल सी न्यूज़ है, ये देखिए इसमें तो आप ये जो है ये हमारी जो है छः लैंग्वेज क्लासिकल लैंग्वेज ऑफिशियली है। कौन घोषित करता है ऑफिशियली, रिकॉग्नाइज कौन करता है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, क्योंकि लैंग्वेज का डिपार्टमेंट वही है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर। तो बंगाली और मराठी अभी नहीं है। बंगाली के लिए जो है चीफ मिनिस्टर ने होम मिनिस्ट्री को लिखा है कि ये क्लासिकल लैंग्वेज बनाई जाए, रिकॉग्नाइज की जाए। अब ये are antibiotics over prescribed in India opinion page पे है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। A M R anti microbial resistance, ये 2-3 साल में एक बार क्वेश्चन आ जाता है मेन में आपके। आपने इसमें से नोट्स बनाने हैं। अभी ये क्या होता है, इसके क्या नुकसान है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको सभी को पता है हम बार बार एंटीबायोटिक लेते हैं बिना प्रिस्क्रिप्शन के, अंडर डोज लेते हैं, तो ये रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है। और इंडिया के मोस्टली हॉस्पिटल्स में ये प्रॉब्लम है कि वहाँ पे जो बैक्टीरिया है ना, क्योंकि हाइजीन नहीं है इतनी हॉस्पिटल्स में हमारे यहाँ, वहाँ पे ये रेजिस्टेंट बैक्टीरिया है। और एक स्टेज ऐसी आती है कि निमोनिया ऐसा है कि वो जो ना सेवेंटी फाइव के बाद सेवेंटी के बाद कुछ जो है ऐसा ड्रग नहीं है जो उसको कंट्रोल कर ले, रेजिस्टेंस गेन कर जाता है पेशेंट वो बैक्टीरिया। तो इसमें से मैंने एक क्वेश्चन बनाया, देखिए आप, ये दो न्यूज एक साइंस पेज में भी है, ये देखना आपने, साइंस पेज में पढ़नी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें तीन चार एंटीबायोटिक दिए गए हैं जो नए आने वाले हैं, वो याद रखने हैं आपने। अब इसमें से मैंने एक निकाला है जो आपके एग्जाम में कभी भी आ सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। बैक्टीरियोफाजिज क्या होते हैं, कभी भी आएगा आपके प्लस टू की बायोलॉजी किताब में मिलेगा, एनसीईआरटी में। Bacteriophages are viruses that specifically target and annihilate bacteria, जो बैक्टीरिया को किल करते हैं। और ये क्या होते हैं, वायरस होते हैं, वायरस पार्टिकल है बैक्टीरियोफाजिज, और they benefit human livestock plants. Plant के डिजीज को भी कंट्रोल करता है बैक्टीरियोफाज, लाइवस्टॉक की भी, ह्यूमन की भी। And they reduce antibiotic resistance. ये मुझे नहीं पता था पहले भाई ये वायरस जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस को कम कर देंगे, क्योंकि जब बैक्टीरिया नहीं होगा, ये किल कर देंगे बैक्टीरिया का, तो रेजिस्टेंस गेन ही नहीं करेगा वो। देन बैक्टीरियोफाजिस ये help keep edibles safe from bacterial spoilage. Bacteria kill हो जाएगा तो आपके जो जितना भी है फूड मटेरियल वो जो भी प्रयोग करते हैं वो सेफ रहेगा, इन्फेक्शन नहीं होगी। अब ये मैं हमेशा आपको कहता हूँ कि जैसे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है, स्ट्रेट ऑफ बाब एल मंडप है, गिब्राल्टर है, ये सारे आपको मैप देखा करो आप, कितना अच्छा मैप में दिया है, कौन से कंट्री के साथ लगता है। जैसे ईरान दिख रहा है हमें, कतार, कतार दिख रहा है, ओमन दिख रहा है, सऊदी अरेबिया से दूर है, ठीक है ना। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज देखिए इतना मैप में क्लियर है, ये इंपॉर्टेंट है। मैं, मैं ये दिखाना चाहता था कि ऐसे जो ना नोट्स बनाया करो, इसको साथ रख लिया आपने, मैप में जाके देखा, मैं हमेशा मैप अपने सामने रखता हूँ, वर्ल्ड मैप, तो ये इंपॉर्टेंट है। हालांकि न्यूज इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये जो लोकेशन है ना इंटरनेशनल, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है मेरे लिए एग्जाम के लिए। अब ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के इसमें से निकाले मैंने, separates Oman and Iran, yes, and it is between Qatar and Oman, Qatar और ओमन के बीच में है, ये याद रखना। Then this Strait of Hormuz connects Persian Gulf to Gulf of Oman, ये भी स्टेटमेंट ठीक है। Then Strait of Hormuz is the world's most important oil choke point, oil सारा इससे जाता है, most of the oil world का, तो इसीलिए ये Strait of Hormuz is very important location. ये आपसे कभी भी पूछा जाएगा, किसी भी साल पूछा जा सकता है। अब ये जो है इसको आप करंट में लगा लो, चाहे आप स्टैटिक में लगा लो, ठीक है। हमेशा ये स्टैटिक ही था, लेकिन क्योंकि न्यूज़पेपर में आ गया तो ये करंट हो गया। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस तरह के न्यूज आप छोड़ देते हैं। एक तो जहां पे एक्सप्लेन्ड लिखा होता है ना, ये Indian Express का है, एक्सप्लेन्ड ई लिखा होता है, और ये आप देखिए बीच में जो ना इसमें दिया हुआ है बहुत इंपॉर्टेंट news बना के दिया, ये जरूर पढ़ा करो आप। इकोनॉमी पेज में भी ऐसा आता है, पॉलिटी के भी आती है, ये news आती है ऐसे, और ये एग्जाम के रिलेटेड होती है, एक्सप्लेन ई लिखा होता है, उसको नहीं छोड़ना आपने Indian Express में। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे भी नहीं आता था, मैंने फर्स्ट टाइम ये पढ़ी है। सर्वाइकल कैंसर होता है नौ से चौदह साल की लड़कियों में, और इंडिया में जो है बीस परसेंट ये जो है हमारा लोड लेते हैं इंडिया पूरे वर्ल्ड का, इतना ज़्यादा इंडिया में। One point two five lakh new cases every year और पचहत्तर हज़ार डेथ हो रही है। तो सर्वाइकल कैंसर के लिए जो है इसमें अब वैक्सीन है। अब इंडिया वैक्सीन का कंपेन चलाना चाहता है, तीन फेज में चलाएगा, तीन डोज होंगी, तीन साल के में लगाई जाएंगी, लेकिन इसके कॉमर्शियलाइजेशन है, इसकी कॉमर्शियल है, मतलब ये अभी फ्री नहीं है क्योंकि हमारे इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में अभी नहीं डला ये, जब उसमें आ जाएगा फ्री हो जाएगा। अब इसकी पर डोज दो हज़ार रुपये कॉस्ट है। तो इसमें से मैंने एक क्वेश्चन निकाल दिया जो आपके प्रिलिमिनरी में आ सकता है, human papilloma virus, human papilloma virus H P V ये आ जाती है। वैक्सीन किसके लिए है इतना ही पूछ लेते हैं, आपने नहीं पढ़ा तो नहीं कर सकते आप इसको, इससे कोई अंदाजा नहीं आएगा। It is for cervical cancer in girls, मैंने बताया नौ से चौदह साल के। अब ये क्वेश्चन भी जो है कहीं नहीं मिलेगा आपको, इंडिया की किसी मैगजीन में नहीं मिलेगा। अब कोई ये जो है पता चल जाए अलग बात है। पप टेंट्स क्या होते हैं ऐसे पूछ लेते हैं। अब ये क्या करते हैं, जो हमारे एल ए सी पे या सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में, जो रिमोट एरिया में, हाई हिल्स में हमारे जो ट्रुप्स हैं, मिलिट्री है, वहाँ पे पहले जो टेंट लगे हुए थे उसको कहते थे tent Arctic small M K two. अब ये पप टेंट से उसको रिप्लेस करने जा रहे हैं। ये हमारे आसपास की news होती है, हमारे से रिलेटेड है कंट्री से, मिलिट्री से, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो ये लद्दाख में जो ये करने जा रहे हैं, इसके अब क्या फ़ायदे हैं। अब जैसे सियाचिन ग्लेशियर है, वहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है आप सभी को पता है, वहाँ है एक्सट्रीम कोल्ड, वहाँ पे रहना ही बड़ा मुश्किल है। उसके लिए ये टेंट आ रहे हैं। इन टेंट का क्या फायदा मैंने देखिए, मैंने निकाला इसका। पप टेंट्स पर आ जाए क्वेश्चन आपको, पप टेंट्स होते क्या हैं? Will replace existing tent Arctic small M K two for troops deployed along the L A C. अब ये जो लद्दाख में है ना, ईस्टर्न लद्दाख में एल ए सी, वहाँ पे ये टेंट जो है लगाई जाएंगे। इनका क्या फायदा है? They are relatively lighter and easier to setup and better insulated, क्योंकि वहाँ तो इंसुलेशन चाहिए और गर्मियों में भी इनका जो है ये ठीक रहते हैं, कंफर्टेबल है। Then pup tents will increase troop productivity. देखो जब उनको ठंड नहीं लगेगी, बेटर environment में रहेंगे तो उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, बीमार नहीं पड़ेंगे वो लोग, हमारे जो सैनिक है। And safety in high altitude area. Then pup tents can easily be transported and install. देखो ट्रांसपोर्ट करना वहाँ पे लद्दाख में, इंस्टॉल करना, यदि ये आसान हो जाए तो और क्या चाहिए। तो ये धीरे धीरे टेक्नोलॉजी है, ये टेक्नोलॉजी है, ये आपका क्वेश्चन आएगा टेक्नोलॉजी में और सिक्योरिटी में, तो इसको कनेक्ट करना आपने कहीं पे भी आ सकता है ये।
अब ये गंगा मिशन है, national mission for clean Ganga, ये आप सभी को पता है इस मिशन का, लेकिन 50% बच्चे इसको लिखेंगे environment मिनिस्ट्री में, ये environment मिनिस्ट्री है, नो, जल शक्ति मिनिस्ट्री, ये मैं बताना चाह रहा था आपको। अब इनको नई पावर मिली है, नोटिफिकेशन हुई है environment प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंडर। अभी देखिए इसमें क्वेश्चन जो है ना मैंने बनाया है कि national mission for clean Ganga is working under the ministry of Jal Shakti. Then this mission is empowered to allow treated sewage, treated है ये treated sewage which conforms to the prescribed norms under the Environmental Protection Act 1986 into Ganga and its tributaries. Ganga के साथ ट्रिब्यूटरीज भी अलाउड है। मतलब ये जो है इस सीवेज का जो पानी है उसको ट्रीट करने के बाद ये चाहते हैं इंडस्ट्रीज एग्रीकल्चर में यूज किया जाए। अभी नई पावर मिली है, पहले अलाउड नहीं था, पहले ब्लैंकेट बैन था ट्रीटेड वाटर पे भी सीवेज के, गंगा में या उसकी ट्रिब्यूटरी में नहीं जा सकते, जैसे यमुना में नहीं बहा सकते थे, वो भी इसकी ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। तो इस तरह से के क्वेश्चन जो है ये कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है हमारे environment के। अब ये मैंने एक क्वेश्चन आज जो है आपको 15 नंबर का बनाया है, इसका आप आंसर लिख के भेजना। मैं रोजाना एक क्वेश्चन बना रहा हूँ इस पर, कोई ना कोई किस फॉर्म में आएगा ये हमें नहीं पता, लेकिन लिखना आपने यही पड़ेगा। इसके जो नोट्स आप बनाओगे वो ऐसा लिख पाओगे आप। अब ये देखिए क्वेश्चन देखिए, ये news मैंने इसमें लगा दी। India Maldives relations have been very cordial during Ibrahim Solih regime. Now the new president Mohamed Muizzu has taken over following the India out policy. भाई इंडिया आउट पॉलिसी आप सभी को पता, रोजाना पढ़ रहे हैं आप, ये इतनी बात आपको पता है। Critically examine the recent developments India Maldives relations. Recent में आपने ये देखना, पहले तो इसमें आपने ये लिखना है कि हमारे जो है जैसे, अ, हाइड्रोग्राफिक सर्वे था, सिक्योरिटी थी, वहाँ पे हेलीकॉप्टर भेजे, उनको जो है कोई भी प्रॉब्लम आती, डिसास्टर आता था उसका मैनेज करते थे हमारे यहाँ से। तो ये सारी चीज़ें हम जो कर रहे थे वो आपको पता होना चाहिए पहले क्या हुआ है इब्राहिम सोलिह के समय में, कहाँ कहाँ हमारे समझौते हैं, ठीक है, कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव है, ये सारे। अब जब चाइना के साथ इन्होंने जो है, अब ये जब प्रेसिडेंट वहाँ जो है विजिट किया है, बीस पैक्ट किए हैं, तो चाइना की वहाँ प्रेजेंस हो जाएगी, तो इंडिया के लिए, उनकी सॉवरेनिटी के लिए, सिक्योरिटी के लिए क्या खतरा है, इसको एनालिसिस करना आपने नोट्स बना के। फिर ये विद्यार्थियों, कल मैं आपको कंसिस्टेंसी बताया था, ये आपने कंसिस्टेंसी रखनी है, ये नहीं भी एक दिन 16 घंटे पढ़ लिए, दूसरे दिन 3 घंटे पे आ गए, लेकिन ये नहीं बताया भी कंसिस्ट-, कंसिस्टेंसी टूट जाए तो क्या करें, कैसे वापस लाएं। देखो मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जब हम लोग पीएचडी की थीसिस लिखते हैं, यदि हम एक दिन थीसिस ना लिखें तो एक वीक नहीं लिख सकते। फिर एक दिन छोड़ने के बाद कोई भी थीसिस जिन्होंने पीएचडी की है वो एक दिन छोड़ेगा तो दूसरे दिन शुरू ही नहीं करता, कंसिस्टेंसी खत्म हो जाती है, कंसंट्रेशन खत्म हो जाती है एकदम से। इसलिए चाहे आप 4 घंटे रोज पढ़ रहे हैं, चाहे 8 घंटे पढ़ रहे हैं, 10 घंटे पढ़ रहे हैं, कंसिस्टेंसी रखिए। मान लिया वो ब्रेक होगी तो इमीडिएटली उसका रिकवर रिकवर कीजिए नेक्स्ट डे।
अपनी डिटर्मिनेशन से आइए, अपनी फायर को जगाइए। और ये देखिए, ये ग्लोब का जो है वर्ल्ड का सबसे बड़ा एग्जाम है और आपको इतनी बड़ी पोस्ट मिलने जा रही है इतनी यंग एज में, उसको मद्देनजर रखिए कि आपके पेरेंट्स की जो है आप कितनी बड़ी जो है सोसाइटी की, पेरेंट्स की, आपकी सबके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। तो इमीडिएटली उस पर आइए, तो गैप नहीं आना चाहिए। जैसे तो आप ये इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो, इसमें बड़े आउटस्टैंडिंग क्वेश्चंस हैं, इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है स्टूडेंट्स को इसका फ़ायदा हो। Thank you very much.